नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे आपके अगले चौबीस घंटों के महत्वपूर्ण राशि फल की, यानी कि मित्रों दिनांक आठ अक्टूबर दो हज़ार बाईस का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। मित्रों सर्वप्रथम नजर डाले पंचांग पर तो आठ अक्टूबर को शनिवार का वार है, साथ में अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र है। और मित्रों आप सभी को बता दें कि वृद्धि और ध्रुव नामक योग का निर्माण हो रहा है। वहीं सूर्य की स्थिति कन्या राशि में रहेगी तो दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कुंभ राशि के उपरांत मीन राशि पर संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले चौबीस घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन सी घटनाएं आपके जीवन में घटेगी, कौन सी सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और कौन सी चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, इस वीडियो में हम आपको यही सारी जानकारी देने वाले हैं। हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से आप सभी के लिए इस विशेष राशिफल का निर्माण किया है। तो हमारे गुरुजी की इस मेहनत के बदले आपसे सिर्फ इतनी सी विनती है कि वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। तो चलिए मित्रों अब वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो हमारे गुरुजी कहते हैं कि कभी-कभी जरूरत से ज़्यादा सफाई देना हमारे दुख का कारण बन जाता है। बस इतना याद रखो, आप इंसान हो, कोई साबुन नहीं, और रिश्ते आपसे हैं, आप रिश्तों से नहीं। मित्रों जिंदगी में कभी-कभी इतनी भी सफाई मत दीजिएगा कि सामने वाला व्यक्ति आपको गिरा हुआ समझ ले। यदि उसको भी रिश्तों की कद्र होगी तो वह भी आपको महसूस करेगा, आपको समझेगा। हमेशा ध्यान रखिएगा कि ज़रूरत से ज़्यादा झुकना इंसान को झुका हुआ बना देता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा मित्रों। गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले चौबीस घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। मित्रों जिन बातों से आपको मानसिक तकलीफ होती है उनका असर अब धीरे धीरे कम हो सकता है, यानी कि जिन बातों से सीधा असर आपके दिमाग पर पड़ता है और इस वजह से आपके जीवन में मित्रों नकारात्मक विचार पनपने लगते हैं, तो आप सभी को बता दें कि यह बातें कम होगी। अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाने के लिए किए गए प्रयत्न में तुरंत सफलता आपको प्राप्त हो सकती है और अपना अधिक से अधिक ध्यान काम पर लगाना है। आप इधर उधर की बातों में ज़्यादा ध्यान देते हैं और आपकी यही वजह है जीवन में सफल ना होने भी। सिर्फ एक वक्त में एक ही चीज पर ध्यान लगाएं और अपने काम को बेहतर करने के लिए किसी खास व्यक्ति से आपको प्रेरणा प्राप्त हो सकती है। अपने काम को बेहतर बनाने के लिए मित्रों, जिन लोगों के सहायता आपको चाहिए वही सहायता आपको मिलेगी और रिलेशनशिप से संबंधित बातों को आगे बढ़ाने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। तो अपने प्रयत्नों को आपको जारी रखना सीखना है और गलत खान पान की वजह से एसिडिटी की तकलीफ होने की संभावना बन रही है। मित्रों, आप लंबे समय से अपने पारिवारिक जीवन पर ध्यान नहीं दे पा रहे थे। आपको बता दें कि कभी-कभी आपका पारिवारिक जीवन में ध्यान ना दे पाना परिवार के लिए थोड़ी सी मुश्किलें पैदा कर सकता है। परिवार के लोगों के मन में आपके प्रति कुछ भ्रम की भावना उत्पन्न हो सकती है। परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा कर पाना आपको कठिन महसूस होगा, लेकिन आपके प्रयत्न सफल हो सकते हैं। मित्रों, परिवार के प्रति जो जिम्मेदारियां हैं वह जिम्मेदारियां कोई इतनी कठिन नहीं है। आप बखूबी इन्हें निभाना जानते हैं और ऐसी जिम्मेदारियां आपने पहले भी निभाई है। आप अपने घर के वरिल वडील होने का मित्रों अपने परिवार को पूरा सपोर्ट करें। साथ ही आपको बता दें कि लोगों की बढ़ती हुई अपेक्षा आपके लिए तकलीफ का कारण बन सकती है। अपनी क्षमता के बारे में स्पष्ट रूप से अपने लोगों से बात करें, उन्हें समझाएं मित्रों। नहीं तो यदि लोगों ने आपसे ज़्यादा अपेक्षा रख ली और आप उनकी अपेक्षाओं को पूरा करने में सक्षम नहीं हुए तो प्रॉब्लम्स आपके लिए बढ़ सकती है। पैसों से संबंधित लोगों को की गई मदद से पारिवारिक समस्याएं दूर हो सकती है। मित्रों, पैसों से संबंधित परिवार के लोगों की ही सहायता है तो पहले आप उन्हें करें, लेकिन व्यक्तिगत जीवन का काम अभी अधूरा छूटने की संभावना है। और व्यापार से जुड़े हुए हमारे जो भी जातक हैं उन जातकों को बता दें कि कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है तो अपनी पैनी नज़र अपने कार्य स्थल पर रखें, अपने व्यापार पर रखें। और पति पत्नी जो है एक दूसरे के साथ संवाद सुधारने की कोशिश करें, एक दूसरे का ठीक से साथ दे, एक दूसरे की भावनाओं को समझे। मित्रों, जब रिश्ता बहुत गहरा होता है तो हम सामने वाले व्यक्ति की बात आंखों में देखकर ही समझ जाते हैं। पेट दर्द बढ़ने की संभावना बन रही है। वहीं शंकाओं को दूर कर पाना संभव हो सकता है और किसी व्यक्ति की वजह से आपका उत्साह बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इस कारण व्यक्तिगत जीवन में सुधार करने की कोशिश करें। मित्रों, जीवन में सब चीज का इलाज है, केवल शंका का इलाज नहीं है। इसलिए आपको बता दें कि अपने मन में किसी के भी प्रति किसी भी प्रकार की बुरी छवि ना बनाएं, क्योंकि शंकाओं को दूर कर पाना बहुत मुश्किल होता है और अभी भी कुछ बातें स्पष्ट रूप से समझने में वक्त लग सकता है और तनाव बढ़ाने वाले काम से दूर रहना होगा। मित्रों, बड़ी मात्रा में पैसा कमाने की योजना आपको सफलता दिलाएगी और परिवार के लोगों द्वारा प्राप्त हो रहा साथ आनंदित करेगा। आपको बता दें कि पीठ दर्द या बदन दर्द जैसी तकलीफ नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। आप सिर्फ अपने काम से काम रखें, अपने सेहत के प्रति बस थोड़ा सा सतर्क रहें और ऐसे लोगों से भी आपको जल्द से जल्द संपर्क तोड़ देना है जो लोग सिर्फ अपने स्वार्थ और सिर्फ अपने मतलब के लिए आपके पास आते हैं। ऐसे लोगों की परख आप बड़ी बारीकी से करने में सक्षम हैं। अपना लक्ष्य स्पष्ट रखने से काम करने का तरीका तय होगा, क्योंकि जब तक आपका लक्ष्य स्पष्ट नहीं होगा मित्रों, आपका काम करने का तरीका भी तय नहीं होगा। बड़ी मात्रा में यदि आप पैसा कमाने की योजना बना रहे हैं तो यह योजना सफलता तो दिलाएगी, लेकिन ध्यान रखिएगा कि पैसे आने के बाद स्वयं को अहंकार में बिल्कुल भी मत आने दीजिएगा, क्योंकि अहंकार किसी का भी लंबे समय तक नहीं टिका है। परिवार के लोगों के द्वारा प्राप्त हो रहा साथ आपको आनंदित करेगा, आपके मन में एक अलग ही प्रकार की प्रसन्नता आपको महसूस होगी। पीठ दर्द या बदन दर्द जैसी तकलीफ बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें। मित्रों, मेहनत के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन बेचैनी आपकी बढ़ सकती है और इस बेचैनी को थोड़ा सा कंट्रोल करें। आप मेहनत कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं कि सफलता आपको मिले ही मिले। कभी-कभी बहुत मेहनत करने के बाद भी कुछ परिस्थितियां और कुछ चीज़ें हमारे पक्ष में नहीं होती है, क्योंकि वह चीज़ें हमारे नसीब में नहीं होती है। तो अपेक्षित सफलता हासिल कर पाना फिलहाल तो संभव हो सकता है और अपने प्रयत्नों में थोड़ी सी सतर्कता बरतें। अपने प्रयत्नों से किसी भी व्यक्ति को ठेस ना पहुंचे। कोई व्यक्ति आपके प्रयत्नों में थोड़ी सी अड़चन डालने की कोशिश करेगा। काम से जुड़ी जो भी स्थिरता है वह स्थिरता आपको आसानी से नजर आएगी। फिर भी अपने काम का विस्तार करने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी और आपकी यही कोशिश आगे चलकर बड़ा लाभ आपको अवश्य दिलाएगी। यदि आप एक नवयुवक हैं और किसी अच्छे पार्टनर की जीवन में तलाश कर रहे हैं तो नए लव रिलेशनशिप की शुरुआत हो सकती है। पेट से संबंधित हुआ इन्फेक्शन ठीक होने में वक्त लगेगा तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें और सुपाच्य भोजन करें और पानी का मित्रों ज़्यादा से ज़्यादा अधिक मात्रा में सेवन करें। वहीं हम आपको बता दें कि यदि कहीं पर लॉन्ग ड्राइव पर जाने की योजना बना रहे हैं तो अपना हेलमेट अवश्य लगाएं, क्योंकि कोई दुर्घटना होने की आशंका बन रही है। मित्रों, किसी के भी साथ बुरा व्यवहार आपको नहीं करना है। जहां भी जाए सबसे मिलजुल कर रहें और सबसे आदर सम्मान प्राप्त करें। तो वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटे भी अवश्य ही दबा।